Hello my dear students, how are you? कैसे हो आप लोग? तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रोजेक्टाइल का third part, projectile on incline plane. तो जैसे कि प्रोजेक्टाइल में मूविंग ऑब्जेक्ट पे प्रोजेक्टाइल, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्ट्री और time period, height, time of flight वगैरह ये सब हो गया है अपना। अब बात करते हैं projectile motion on incline plane की, ठीक है। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट और थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल है, ठीक है। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट होना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि इसमें जो भी आपने प्रोजेक्टाइल पढ़ा है वो पूरा यूज हो जाएगा, ठीक है ना। तो क्या होता है प्रोजेक्टाइल ऑन इंक्लाइन प्लेन? देखिए, जैसे कोई इंक्लाइन प्लेन है और हम उस पर कोई बॉल थ्रो करते हैं, ठीक है ना, कोई बॉल थ्रो करते हैं। तो मान लीजिए ये कोई इंक्लाइन प्लेन है यहाँ पे, ये वाला, ये ये कोई इंक्लाइन प्लेन है जिसका एंगल कुछ है, कुछ भी एंगल मान लीजिए, मान लीजिए ये वाला एंगल है यहाँ पे, जो भी इंक्लाइन प्लेन का एंगल हम ले रहे हैं यहाँ पे अल्फा, मान लीजिए ये वाला एंगल है अल्फा, और यहाँ से एक बॉल को हम ऐसे थ्रो कर रहे हैं यूँ, तो ये बॉल इस इंक्लाइन प्लेन पे जाके यहाँ पे गिर जाती है। तो मान लीजिए ये वाला एंगल है बीटा, और जो बॉल को हमने वेलोसिटी दी है ये वाली इस डायरेक्शन में, ये वाली वेलोसिटी है u। तो क्वेश्चन ये है कि भाई इस इंक्लाइन प्लेन पे, जो ये इंक्लाइन प्लेन आपने लिया है, इस इंक्लाइन प्लेन पे, ठीक है, बॉल को यहां से लेके यहां तक गिरने में टाइम कितना लगेगा, कितनी मैक्सिमम हाइट होगी इस इंक्लाइन प्लेन के ऊपर, तो ये वाली हाइट h हो जाएगी, और कितनी ये रेंज होगी यहाँ से लेके यहाँ तक। अगर इस पॉइंट को मैं O बोल दूँ और इसको A बोल दूँ तो कितनी रेंज होगी, रेंज कितनी होगी इस केस में। अब सोच रहे होंगे कि ये चीज़ इतनी स्पेशली क्यों पढ़ाई जा रही है, तो भाई इसमें कुछ स्पेशल हो गया है एक्चुअल में। इसमें क्या प्रॉब्लम है, अभी तक क्या था कि अभी तक के जो प्रोजेक्टाइल के केसेस थे उनमें डाउनवर्ड डायरेक्शन में ग्रेविटी थी और इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन था ज़ीरो, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे जो प्रोजेक्टाइल हो रहा है वो किस किस डायरेक्शन में हो रहा है, वो एक्चुअल में इस डायरेक्शन में चल रहा है प्रोजेक्टाइल, लेकिन इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन ज़ीरो नहीं है।
ठीक है ना। वहां पे क्या था, प्रोजेक्टाइल ऐसे होता था, यूं यूं जाके यूं होता था प्रोजेक्टाइल। तो भाई इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन कितना रहता था, जीरो। इस डायरेक्शन में रहता था ग्रेविटी का। यहाँ पे ये हो रहा है तो भाई यहाँ पे इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन जीरो नहीं है, यहाँ पे था। और इस डायरेक्शन में भी जो एक्सेलरेशन है that is not equal to g, तो जी का ये कंपोनेंट लग रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे एक्चुअल में जो ये तिरछा प्रोजेक्टाइल हो रहा है इसमें गड़बड़ हो चुकी है, इसमें एकदम डायरेक्ट जी नहीं ले सकते और इसके प्रोजेक्टाइल के प्रोसीड होने की डायरेक्शन में हम एक्सेलरेशन जीरो नहीं ले सकते। लेकिन टू बॉल थ्योरी यहाँ पे भी अपना पूरा वर्क करती है और बस मुझे यही सिखाना है कि देखिए कैसे टू बॉल थ्योरी यहाँ पे भी काम करती है, ठीक है। चलिए, तो इसमें हम क्या एजम्पशन लेते हैं, हम मान लेते हैं कि भाई यहाँ पे क्या था, एक्स एक्सिस इस तरफ थी, ऐसे हम एक्स एक्सिस मान लेते थे, इस तरफ हम वाई एक्सिस मान लेते थे और प्रोजेक्टाइल को सॉल्व कर लेते थे। यहाँ पे भी हम कुछ ऐसा ही करेंगे, ठीक है ना, यहाँ पे भी हम ऐसा ही करेंगे, ठीक है ना, यहाँ पे भी हम ऐसा ही करेंगे। तो ये वाली जो डायरेक्शन है, ये ये वाली जो डायरेक्शन है, इस वाली डायरेक्शन को हम एक्स डायरेक्शन मान लेंगे कि मान लीजिए भाई ये कौन सी डायरेक्शन है, एक्स, और भाई इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन को हम as a Y direction treat करेंगे, ठीक है ना। ये वाली डायरेक्शन को हम as a Y direction treat करेंगे और इसको एक तिरछा कार्टेशियन प्लेन ले लेंगे, थोड़ा तिरछा कार्टेशियन प्लेन हो गया। अब जब हम ये तिरछा कार्टेशियन प्लेन ले लेंगे यहाँ पे, तो भाई हमें तो एक्स डायरेक्शन में रेंज मिलेगी, वाई डायरेक्शन में हाइट मिलेगी। तो भाई मुझे ये देखना है पहले कि अब इन डायरेक्शन में ग्रेविटी की क्या सिचुएशन है, कैसे ग्रेविटी यहाँ पे वेरी कर रही है, कैसे ग्रेविटी यहाँ पे चेंज हो रही है। तो आप देखिए जिस डायरेक्शन में प्रोजेक्टाइल बढ़ रहा है उस डायरेक्शन में अगर देखें, भाई बॉल तो अगर यहाँ पे है, कुछ भी है बॉल पे, तो ग्रेविटी नीचे की तरफ ही लगेगी। तो बॉल पे जो ग्रेविटी यहाँ पे देखो, यहाँ पे, ताकि आपको समझ आए, मैं इसी इंक्लाइन प्लेन पे यहाँ पे ग्रेविटी के कंपोनेंट कर रहा हूँ। तो जैसे इस बॉल पे ग्रेविटी नीचे की तरफ लगेगी इस डायरेक्शन में, ग्रेविटी तो वर्टिकली डाउनवर्ड लगेगी, तो इस ग्रेविटी का एक कंपोनेंट तो इस डायरेक्शन में हमें चाहिए होगा और एक कंपोनेंट हमें इस डायरेक्शन में चाहिए होगा। अब ये वाला एंगल अगर अल्फा है तो ये वाला एंगल नाइन्टी माइनस अल्फा होगा और ये वाला फिर अल्फा होगा। तो ये वाला कंपोनेंट तो आपका जी कॉस अल्फा हो गया और ये वाला कंपोनेंट हो गया जी साइन अल्फा। अगर ये वाला एंगल अल्फा है तो अब जो आपका प्रोजेक्टाइल है वो इस अल्फा वाली जगह पे बीटा एंगल पे थ्रो किया है आपने, तो भाई इसके दो कंपोनेंट कर लो, ठीक है ना, इसके दो कंपोनेंट कर लो। कौन कौन से कंपोनेंट किए जाने चाहिए, इस डायरेक्शन में इसका एक कंपोनेंट किया जाना चाहिए you cos beta, और इस डायरेक्शन में इसका दूसरा कंपोनेंट किया जाना चाहिए you sine beta. अब इस तरफ you cos beta, इस तरफ you sine beta.
ठीक है, अब आप देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, टू बॉल थ्योरी अप्लाई करेंगे। एक बॉल को हमें बिल्कुल उसी डायरेक्शन में थ्रो करना है, हाइपोथेटिकल बॉल है, ठीक है ना। जो ये टू बॉल मेथड है, टू बॉल मेथड है, इसमें दोनों बॉल हाइपोथेटिकल है, ये आपको याद रखना चाहिए, ये हमारी हेल्प के लिए आती है। तो ये बॉल हमने ऊपर थ्रो की कितने से, you sign beta से, तो ये बॉल इसको फॉलो कर रही है, इसको फॉलो कर रही है, तो ये बॉल एज it is ऐसे जाएगी और यूं जाके यहां से वापस गिर जाएगी। जितना टाइम इस बॉल को यहां गिरने में लगेगा ठीक उतना ही टाइम उसके प्रोजेक्टाइल का होगा, ठीक उतना ही टाइम उसके प्रोजेक्टाइल का भी होगा। तो ये मैक्सिमम हाइट के बराबर हो जाएगी और इसकी हाइट ही मैक्सिमम हाइट के बराबर भी हो जाएगी। ठीक है, तो अब बच्चों बहुत ध्यान से सुनना मेरी बात को। हम जानते हैं वहां से फ्री फॉल का फंडा, हम ये जानते हैं कि भाई अगर किसी बॉल को अगर आप ऊपर की तरफ थ्रो करते हो you velocity से और डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्सेलरेशन जी होता है, तो इसका वापस आने का टाइम होता है टू इंटू जिस प्लेन से आपने इसको फेंका है उस प्लेन के परपेंडिकुलर वेलोसिटी डिवाइडेड बाय उस प्लेन में घुसने वाला एक्सेलरेशन, प्लेन के परपेंडिकुलर एक्सेलरेशन। वही काम यहाँ पे भी होगा। आप ये देखो, अगर मुझे एक्स प्लेन पे से उठ के, भाई एक्स प्लेन पे से, जो एक्स वाला प्लेन है ये, इस प्लेन पे से उठ के इसी पे गिरने का टाइम निकालना है, यानी कि प्रोजेक्टाइल का इससे उठ के इसी पे गिरने का टाइम निकालना है, यानी कि प्रोजेक्टाइल का इससे उठ के इसी पे गिरने का टाइम निकालना है यूं। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, वो टाइम होगा टू इंटू प्लेन के परपेंडिकुलर वेलोसिटी, ये है ना प्लेन, इस प्लेन के परपेंडिकुलर वाली वेलोसिटी, और वो कितनी है यू। यहाँ पे इस प्लेन के परपेंडिकुलर वेलोसिटी कितनी है, u sine beta divided by plane में घुसने वाला एक्सेलरेशन। ये ग्रेविटी है ना, ऐसे ग्रेविटी किस तरफ जा रही है, प्लेन के अंदर जा रही है, तो यहाँ प्लेन में घुसने वाला एक्सेलरेशन कौन सा होगा, जी का ये वाला component divided by g cos alpha. ये आपका टाइम ऑफ फ्लाइट हो गया इस इंक्लाइन प्लेन के लिए। I hope कुछ समझ में आया होगा आपको डेफिनेटली। क्या ये चीज समझ में आ रही है? T is equal to two u sine alpha और ये बीटा, ठीक है। अब सिचुएशन को फिर ध्यान से सुनना। अब मुझे हाइट निकालनी है। अगर मैं यहाँ पे हाइट का फंडा देखूं तो इस केस में मान लीजिए ये बॉल को यू से फेंका और ये एच हाइट तक जाके आती है, तो क्या होता है, u square upon two g, यानी कि प्लेन के परपेंडिकुलर, किसी प्लेन से उठ के उसी पे अगर कोई बॉल गिर रही है तो प्लेन से कितनी ज्यादा हाइट तक गई है, ठीक है ना। तो प्लेन के परपेंडिकुलर वेलोसिटी का square divided by two into plane में घुसने वाला एक्सेलरेशन। तो ये चीज यहाँ की हाइट के लिए भी काम आएगी। तो भाई ये इसका टाइम पीरियड और ये इसकी हाइट है, तो हाइट होगी you square, यानी कि प्लेन के परपेंडिकुलर वेलोसिटी का स्क्वायर, यानी कि you sign beta का स्क्वायर, यानी कि u square sine square beta.
divided by two into plane में घुसने वाला एक्सेलरेशन, और that is g cos alpha. ये हो गया, ये हो गया, is it okay? ये हाइट का फॉर्मूला हो गया। तो प्रोजेक्टाइल वाला जो प्लेन है उसके ऊपर कितनी हाइट तक बॉल जा सकती है वो ये है, ठीक है ना। अब सेकंड चीज, नेक्स्ट लास्ट रेंज, रेंज की बात करते हैं। रेंज अगर वहां पे देखा जाए तो क्या थी रेंज? रेंज थी ये वाली जो बॉल हम थ्रो करते हैं, ये वाली, इस बॉल की वेलोसिटी कितनी थी वहां पे, you cos theta, और यहां से यहां तक का टाइम पीरियड था टी। तो हम यहां पे रेंज के लिए क्या कर देते थे, t multiply by u cos theta. लेकिन यहां पे एक प्रॉब्लम है, ठीक है ना। यहां पे क्या प्रॉब्लम है? यहां पे प्रॉब्लम ये है कि भाई ये जब हम एक बॉल को ऊपर की तरफ थ्रो करेंगे, यहां से एक बॉल को इस डायरेक्शन में भी थ्रो करेंगे, तो ये बॉल इस डायरेक्शन में चलती रहेगी। लेकिन यहाँ पे इस बार इस डायरेक्शन में चलने के लिए इसको टैक्स देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वहां पे जब ये बॉल इस डायरेक्शन में चलती थी तो इस डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन ही नहीं था, ना तो ये बढ़ती थी ना कम होती थी। लेकिन यहाँ पे क्या है, बॉल जिस तरफ चल रही है उसके अपोजिट डायरेक्शन में जी साइन अल्फा एक्सेलरेशन लग रहा है, तो ये वाली बॉल स्लो होती रहेगी, इस तरफ चलते चलते क्या होती रहेगी, स्लो होती रहेगी यूं। तो आप ये देखिए जितनी देर ये हवा में रहता है टी टाइम में, इसकी ट्रैवल डिस्टेंस कितनी होती है, तो रेंज हो जाएगी आपकी U T plus half A T square वाली इक्वेशन से निकालनी पड़ेगी। तो भाई रेंज की वैल्यू हो जाएगी यू टी, यू यानी कि इस डायरेक्शन में ये ये वाली जो नीचे वाली बॉल है ये कितनी डिस्टेंस ट्रेवल कर लेगी टी टाइम में, ये निकालना है, ठीक है ना। तो u cos beta into t minus half, और इस तरफ वाला एक्सेलरेशन कितना है, g sine alpha, half into g sine alpha into t का स्क्वायर। ये आपके लिए रेंज हो गई। अब बहुत अच्छे से सोचिए कि भाई ये चीज कैसे हमने लिख दी, ये आपको फंडे भी क्लियर हो जाएंगे। तो इंक्लाइन प्लेन पे इस तरीके से आप इंक्लाइन प्लेन पे इस तरीके से आप आगे तक का काम कर सकते हो, ठीक है। अब जरूरी नहीं है कि इस रेंज को आप पूरा सॉल्व करो, जब आपके पास न्यूमेरिकल क्वेश्चन आएगा तब आप देख सकते हो, ठीक है ना, तब आप ये फंडे यूज कर सकते हो। तो ये फॉर्मूले आपको याद रखने हैं। और भी बहुत तरीके के सोल्यूशन के तरीके हैं यहाँ पे जो कि मैं एक्सप्लेन करूंगा अभी। एक मैं एग्जाम्पल दे देता हूं इसी पे बेस, ताकि आपको ये चीज अप्लाई करनी आ जाए, ठीक है। ध्यान से सुनते जाना आप। भाई मान लीजिए ये कोई इंक्लाइन प्लेन है, ये कोई इंक्लाइंड प्लेन है और इस प्लेन का एंगल है थर्टी डिग्री। प्लेन का एंगल कितना है, थर्टी डिग्री, ठीक है ना। अब इसकी सरफेस से एक बॉल को अगेन थ्रो किया गया, अगेन थर्टी डिग्री पे थ्रो किया गया है, ठीक है ना, या इस चीज को ठीक है थर्टी डिग्री ले लेते हैं। तो ये वाली चीज यहाँ से जाके यहाँ से जाके मान लीजिए यहाँ गिर रही है इस जगह पे, ठीक है ना। तो ये वाली वेलोसिटी, ये वाली वेलोसिटी है यहाँ पे ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। तो सारी चीज़ें पूछी जा रही है कि बताइए भाई रेंज कितनी होगी, टाइम ऑफ फ्लाइट कितना होगा, ये कितना होगा। तो सबसे पहले क्या काम करेंगे, सबसे पहले ग्रेविटी का जो कंपोनेंट है ना उससे निपटेंगे पहले तो, ठीक है ना। उससे कैसे निपटा जाएगा कि मान लीजिए भाई ग्रेविटी तो इस तरफ है जी, जी का एक कंपोनेंट इस डायरेक्शन में लगेगा और एक कंपोनेंट इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में लगेगा। अब ये थर्टी है तो ये भी थर्टी है, तो this is g cos thirty degree और ये वाला जी साइन थर्टी डिग्री। ये जी कॉस थर्टी, ये जी साइन थर्टी, इतना हमें पता चल गया। अब हमें निकालना है टाइम ऑफ फ्लाइट, यहां से उठ के यहीं तक गिरने का टाइम। तो अब यहां पे इसके भी कंपोनेंट करने पड़ेंगे। किसके कंपोनेंट, जो ये u है, तो u का अगर मैं ये वाला कंपोनेंट करूंगा तो this is u root three by two, तो this will be ten root three, और ये वाला कंपोनेंट कितना होगा, ये टेन होगा। Sine thirty one by two होता है, तो ये तो टेन हो गया और ये टेन रूट थ्री हो गया। तो भाई टाइम ऑफ फ्लाइट निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा मुझे, टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होता है, टू you by जी, यानी कि टू मल्टीप्लाई बाई प्लेन के परपेंडिकुलर वेलोसिटी का कंपोनेंट, और वो कितना लिया जाएगा टेन, डिवाइडेड बाई प्लेन में घुसने वाला एक्सेलरेशन, और प्लेन में घुसने वाला एक्सेलरेशन तो ये वाला है, ये देखो ये g cos thirty divided by g cos thirty. आप देखो इस वाले जी से ये टेन खत्म, कॉस थर्टी होता है रूट थ्री बाई टू, तो this will be four by root three, ये आपका आंसर हो जाएगा, ये टाइम ऑफ फ्लाइट हो जाएगा। ज़्यादा मुश्किल नहीं है। तो इस इंक्लाइंड प्लेन पे पार्टिकल का यहां से वहां जाके गिरने का टाइम कितना हो गया, four by root three seconds, ठीक है। बाकी आप देख लेना, कोई कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। हाइट देखते हैं, हाइट कितनी होगी, u square by two g, यानी कि प्लेन के परपेंडिकुलर जो वेलोसिटी है उसका स्क्वायर, तो टेन का square divided by two into plane में घुसने वाला एक्सेलरेशन यानी कि जी कॉस थर्टी, ठीक है ना, तो टेन इंटू कॉस थर्टी, तो इस वाले एक टेन से ये वाला टेन खत्म, उस टू से टेन खत्म करके five, five by cos thirty, तो this is five by cos thirty, cos thirty होता है रूट थ्री बाई टू, तो this is ten by root three, ये आ जाएगा।
टेन से टेन कैंसिल, ठीक है ना, रूट थ्री से रूट थ्री, रूट थ्री नीचे रह गया, टू से ये वाला two cancel, ten by root three metres. ये हाइट आ गई, कौन से वाली हाइट, ये वाली हाइट, ये वाली हाइट। अब बात करते हैं रेंज की। चलिए रेंज निकालते हैं। इसकी रेंज कहाँ से कहाँ तक होगी, यहाँ से लेके यहाँ तक होगी रेंज, ये वाली रेंज होगी। रेंज के लिए क्या करना है, U T minus half A T square, ये वाला फॉर्मूला लगना है। चलिए तो इस डायरेक्शन में जिस बॉल को हमने थ्रो किया उसकी स्पीड कितनी है, ten root three initial speed, into कितने टाइम तक मूव करेगी, फोर बाई रूट थ्री तक, माइनस हाफ इंटू जब बॉल ऐसे जा रही है तिरछी तो उसको रोकने वाला एक्सेलरेशन कितना है, g sine thirty. G sine thirty की वैल्यू होगी फाइव और जी कॉस थर्टी की वैल्यू होगी फाइव रूट थ्री, ये तो हमें पता ही है। तो half into g sine thirty into t का स्क्वायर और ये फोर बाई थ्री का स्क्वायर, तो this will be sixteen by three. ये हो गया। इस वाले रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल, तो ये वाली चीज हो गई कितनी, फोर्टी। ये वाली चीज कितनी हो गई, फोर्टी, माइनस टू से ये एट, एट फाइव जा forty, forty minus forty by three, तो answer is eighty by three metre is the range. ठीक है, ये रेंज हो जाएगी। क्या मेरी बात समझ में आई? तो आपके सारे आंसर निकल गए, आपका टाइम ऑफ फ्लाइट भी आ गया, आपका हाइट भी आ गया, आपकी रेंज भी आ गई। रेंज को एक बार और देख लेते हैं, कहीं हमने कोई कैलकुलेशन मिस्टेक ना कर दी हो। U T minus half A T square, ठीक है, तो बॉल का, जिस बॉल को हमने इस तरफ थ्रो किया है उसको इस डायरेक्शन में इतना, okay, half g into t का स्क्वायर, तो which is sixteen by three, two से सिक्सटीन एट फाइव या फोर्टी बाई थ्री, तो this is forty minus forty by eighty by three, यही अपना आंसर भी है, ठीक है ना। तो भाई range is equal to eighty by three metre, एक आंसर ये हो गया। अब आप खुद देखिए, अगर ये बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, ये बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है इंक्लाइन प्लेन का, ठीक है, तो इस क्वेश्चन में रेंज निकालना, हाइट निकालना, टाइम पीरियड निकालना, इसमें हमें कोई बहुत ज़्यादा काम नहीं करना पड़ा। तो इसलिए इंक्लाइन प्लेन पे जो मोशन है, प्रोजेक्टाइल है, वो मुश्किल काम नहीं है, that is easy, ठीक है ना। आपको बस यहाँ पे मेन चीज़ क्या करनी है कि जो इंक्लाइन प्लेन होता है उसके परपेंडिकुलर होता है जी, जी के आपको कंपोनेंट करने होते हैं, एक कंपोनेंट इस तरफ और एक कंपोनेंट इसके इस तरफ। तो क्योंकि हम पूरी स्पीड को जो भी Kinematics है उसको इस डायरेक्शन में अलग से ट्रीट करते हैं और इस डायरेक्शन में अलग से ट्रीट करते हैं, ठीक, और फिर दोनों के रिजल्ट हम मैच करा देते हैं। तो इस तरीके से रेंज आ जाती है, ठीक है ना, हाइट आ जाती है और टाइम पीरियड आ जाता है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना, यहाँ पे बहुत ध्यान देने वाली बात है, ठीक है ना, स्पेशली रेंज का फिर से एनालिसिस करते हैं रेंज का, हम फिर से एनालिसिस करते हैं। मैं इस रेंज वाले निकालने वाले केस को दो पार्ट में डिवाइड कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे हम इसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं सिचुएशन को। अब आपको समझ में भी आ जाएगा कि मैं इसको दो पार्ट में क्यों डिवाइड कर रहा हूँ। जो करना था मुझे मैंने वो कर दिया, ठीक है ना। आपको सिखा दिया हाइट कैसे निकालना है, टाइम कैसे, बाकी कुछ भी चीज़ पूछी जाएगी आप उसको कर लोगे, ठीक है। लेकिन ये जो पार्ट है, ठीक है ना, ये पार्ट एक डिफरेंट एंगल से इंक्लाइन पे प्रोजेक्टाइल को देखना है, ठीक है ना। ध्यान से देखिएगा, मैंने दोनों के इसको अलग अलग करके बता दिया, एज it is याद रखना है। मान लीजिए यहाँ पे एक इंक्लाइन प्लेन है, ये वाला ये, और इस इंक्लाइन प्लेन का कुछ एंगल है जी, ये वाला एंगल यहाँ पे मान लीजिए आप अल्फा, ठीक है ना। इस वाले एंगल को हम मान लेते हैं अल्फा, और अगर इसको मैं अल्फा मान रहा हूं तो बिल्कुल ऐसे ही याद रखना है जैसे मैं बताऊंगा। यहां से अब एक पार्टिकल को ऊपर थ्रो करना है, ठीक है ना। यहां से एक पार्टिकल को ऊपर थ्रो करना है, ठीक है ना, यूं, ये ऐसे इस तरह। तो भाई जब हम ऐसे थ्रो करेंगे तो ये पार्टिकल यूं जाएगा, यूं जाएगा और यहाँ गिरेगा, ऐसे जा रहा है ये, यूं जाएगा ऐसे और यहाँ गिरेगा। अब ये वाला पूरा एंगल, कंप्लीट एंगल, यहाँ से लेके यहाँ तक का angle, this angle is theta. यहाँ पे बस ध्यान रखना है कि हमने पिछले वाले क्वेश्चन में यहाँ से ऊपर ऊपर के एंगल को बीटा लिया है, तो यहाँ पे थीटा है। तो आप कह सकते हो कि पिछले वाले केस में जो ये ये वाली चीज़ को हमने बीटा ले लिया था ना, इस वाली चीज़ को क्या ले लिया था, अल्फा। तो समझ लो alpha plus beta is equal to theta है नेक्स्ट वाले पेज पे, जो नेक्स्ट वाला पेज है ना उस पर alpha plus beta is equal to theta है। तो मैंने इस पूरे एंगल को थीटा ले लिया। अब बात को बहुत ध्यान से सुनना। तो ये वाली चीज़ फेंकी जा रही है इस तरफ, ये चीज़ थ्रो कर रहे हैं हम इस तरफ, यानी कि ये चीज़ इस तरफ, this is up the plane, this is up the plane, plane पे हम ऊपर की तरफ थ्रो कर रहे हैं, अप the plane, ठीक है ना। तो इस केस में हम चाहते हैं कि हमें रेंज पता चले, तो भाई इस केस में रेंज का जो फॉर्मूला है उसको आपको हमेशा के लिए याद रखना है, ठीक है। रेंज का जो फॉर्मूला है ये मैं बता रहा हूँ यहाँ पे, ध्यान से सुनना। तो अप the plane जो रेंज का फॉर्मूला होता है, ठीक है ना, रट डालना है, समझ लीजिए, u square u square by g cos square alpha, ठीक है ना, इंटू ये बड़ा ब्रैकेट लगाना है, यहाँ पे लगाना है साथ में sine two theta minus alpha, two theta minus alpha. अब यहाँ माइनस है तो यहाँ पे भी माइनस का साइन अल्फा, बस ये ये रेंज का फॉर्मूला है, ठीक है ना। इसको बहुत ज़्यादा ध्यान से, बहुत ज़्यादा ध्यान से पढ़ना है और बिना मिस्टेक किए याद रखना है।
ये भी रेंज का ही फॉर्मूला है। ऐसा मत समझिए कि कोई बहुत बड़ा डेरिवेशन है, वहीं से निकाला है रेंज को, रेंज को उसी फॉर्मूले से निकाला है, लेकिन इस फॉर्मूले का डेरिवेशन इसका कोई बहुत बड़ा यूज नहीं है, आप इसको डायरेक्ट यूज कर लो, वो भी बहुत आपके लिए अच्छा रहेगा। तो ये अप the plane वाला केस है, ठीक है ना। अब इसी केस में अगर मैं कहूँ कि भाई मुझे रेंज चाहिए मैक्सिमम, मैं चाहता हूँ रेंज मुझे मैक्सिमम मिले, रेंज मुझे मैक्सिमम मिले फॉर मैक्सिमम रेंज, यानी कि रेंज की वैल्यू मैक्सिमम आए, तो भाई हमें जो थीटा चूज करना पड़ेगा, ठीक है ना, थीटा चूज करना पड़ेगा हमें pi by four plus alpha by two, ठीक है ना। ये आपको थीटा चाहिए होगा अगर आप मैक्सिमम रेंज चाहते हैं तो। अब बात आती है डाउन the plane की। तो भाई मान लीजिए आपके पास इस तरीके का एक इंक्लाइन प्लेन है यूं, यहाँ पे बहुत ध्यान देने वाली बात है, ठीक है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है कि भाई ये वाला एंगल तो अल्फा हो गया। अब यहाँ से एक पार्टिकल को थ्रो करना है, बहुत ध्यान से सुनना आप, यहाँ से एक पार्टिकल को थ्रो करना है और हम उसको इस तरफ ऐसे थ्रो कर रहे हैं मान लीजिए, तो भाई ये पार्टिकल यूं जाएगा, यहाँ पे यूं जाएगा और ये तो यहाँ कहीं गिरेगा, ये तो ये तो ऐसे चल रहा है, यूं यूं जा रहा है, ये तो ऐसे इस तरफ जा रहा है, तो समझ लीजिए ये तो इस तरफ की मोशन हो गई, यानी कि ये तो ऐसे चलने वाली हो सकती। This is down the plane, this is down the plane. अब इस बात को बहुत डिफरेंस के साथ याद रखना है, this is down the plane, down the plane, ये वाली चीज है डाउन the plane, ठीक है। बात को बहुत अच्छे से याद रखना है, डाउन the plane. अब होता क्या है, यहाँ पे ये वाला एंगल तो अल्फा हो गया और ये वाला एंगल किस था, हॉरिजॉन्टल के साथ थीटा था, ये तो डायरेक्शन हॉरिजॉन्टल थी ना, और यहां से ऐसे थ्रो किया था हमने, ये ये वाला एंगल हॉरिजॉन्टल के साथ थीटा था, ये वाला एंगल भी आपको हॉरिजॉन्टल के साथ ही थीटा रखना है। तो मान लीजिए यहां से यहां से अगर मैं हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन ऐसे ड्रॉ करूं तो this is your horizontal direction and this angle is theta, वो वाला एंगल थीटा है, हॉरिजॉन्टल से एंगल थीटा है। तो अब यहाँ पे जो रेंज का फॉर्मूला बनेगा उसको आप ध्यान से सुनना again, u square upon g cos square alpha as it is, बड़ा ब्रैकेट, साथ में क्या आएगा sine two theta plus alpha आएगा इसमें, और यहाँ पे भी प्लस ही आएगा, ठीक है ना, साइन अल्फा, ठीक है ना। तो कुछ डिफरेंस नहीं है, बस जहां जहां माइनस था वहां आपने क्या कर दिया, प्लस कर दिया। तो this is R into U square by g cos square alpha sine two theta plus alpha, ये आपका फॉर्मूला हो गया। अब मेरी बात को फिर से ध्यान से सुनना, ठीक है। इस फॉर्मूले के और इस फॉर्मूले के डिफरेंस को आप याद रखना। प्लस क्यों आया है? अब क्योंकि प्लस आएगा तो वैल्यू ज्यादा आएगी, डाउनवर्ड डायरेक्शन में जो जी है वो हेल्प करने लगता है, ठीक है ना भाई। जी का जो कंपोनेंट है वो तो इस तरफ लगने लगेगा ना, तो इसलिए रेंज ज्यादा आएगी, ज्यादा रेंज आएगी, डाउन the plane range ज्यादा आएगी, इसलिए दोनों साइन प्लस हो गए हैं, ये वाला साइन प्लस हो गया और ये वाला साइन प्लस हो गया, इनको याद रखना है। अब अगेन अगर आप चाहते हो कि आपको मैक्सिमम रेंज मिले, मैक्सिमम रेंज मिले, तो यहाँ पे इस बार थीटा को चूज करना है आपको pi by four minus alpha by two. Theta should be equal to pi by four minus alpha by two. ये आपके लिए मैक्सिमम रेंज का फॉर्मूला। अब ये डाउन the plane और अप the plane, इसको बड़े अच्छे से अलग अलग तरीके से याद रखना है, ठीक है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट है JEE के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि भाई JEE में पूरी उम्मीद लगाई जाती है कि इंक्लाइन प्लेन पे से अगर कुछ आने की उम्मीद है तो कभी भी JEE वालों को स्ट्राइक कर सकता है कि यार इस बार इंक्लाइन प्लेन चेक करते हैं कितने लोगों को आता है और कितने लोगों को नहीं आता। और ये डिफरेंस मैंने बहुत क्लियरली आपको बता दिया। ये मैक्सिमम रेंज के लिए भी क्या डेटा चाहिए मैंने वो बता दिया। अब मैं इस पर एक एग्जाम्पल लेता हूँ, बहुत ध्यान से सुनिएगा, ठीक है ना। एग्जाम्पल क्या है, ठीक है ना, एग्जाम्पल क्या है वो मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें डेटा बहुत मैटर करता है, अपने आप खुद से क्वेश्चन नहीं बनाने हैं, खुद से क्वेश्चन बना के सॉल्व नहीं करना है, ठीक है। डाउन the plane की बात करते हैं, ठीक है ना, जैसे भी आपकी मर्जी होगी वैसे कंसीडर कर लीजिएगा। मान लीजिएगा कि एक यहाँ पे इंक्लाइन प्लेन है ऐसे, भाई इंक्लाइन प्लेन आप कैसे भी बना सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है ना, यूं। तो तो जो इंक्लाइन प्लेन है इसमें ये वाला एंगल आपने कुछ मान लिया अल्फा। एक पार्टिकल को यहाँ से इस प्लेन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में थ्रो किया गया है, इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में थ्रो किया गया है यूं। तो भाई ये वाला पार्टिकल यूं जाएगा, ऐसे यूं जाएगा यूं, और यहां कहीं गिरेगा, यहाँ कहीं गिरेगा ऐसे, ठीक है ना। अब बोला जा रहा है कि भाई ये वाला एंगल कितना है, थर्टी डिग्री, और जिस पार्टिकल को इस डायरेक्शन में थ्रो किया गया है, ठीक है ना, जिस पार्टिकल को इस डायरेक्शन में थ्रो किया गया है उस पार्टिकल की वेलोसिटी है टेन मीटर पर सेकेंड। तो भाई यहीं पे बताना है कि रेंज कितनी होगी। अपना चाहे वो वाला तरीका लगा लो या डाउन the plane वाला तरीका लगा लो, आपकी मर्जी है, ठीक है ना। अब ये वाले एंगल क्या हो गया, अल्फा। सारी चीज़ें लिख देते हैं। साइन अल्फा की वैल्यू वन बाई टू होगी, कहीं चाहिए तो हमें। कॉस अल्फा की वैल्यू रूट थ्री बाई two होगी। यहाँ पे u की वैल्यू कितनी है, टेन। तो अगर मैं रेंज निकालूं तो this is the case of down the plane, ठीक है ना, down the plane. Down the plane वाले केस में रेंज का फॉर्मूला क्या होता है, you square यानी कि टेन का square by g ten cos square alpha. Cos square alpha कितना हो जाएगा, three by four down the plane का। ये लीजिए पिछले पेज पे देख भी लीजिए, u square by g cos square alpha. अब यहाँ पे sine two theta plus alpha आएगा और प्लस साइन अल्फा आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे बड़ा ब्रैकेट, थीटा क्या है, थीटा तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल से एंगल है ये वाला, ये ये वाला एंगल यहाँ पे थीटा लिया जाएगा। तो इस पर्टिकुलर केस में थीटा की वैल्यू सिक्सटी डिग्री हो जाएगी, क्योंकि ये तो पूरा नाइन्टी है, ये तो पूरा नाइन्टी है ना, नाइन्टी में से ये वाला एंगल माइनस करोगे तो सिक्सटी आ जाएगा। यानी कि वो चाहता है कि यहाँ पे साइन टू थीटा यानी कि one twenty degree plus alpha, alpha कितना है थर्टी डिग्री, ये आ गया, प्लस साइन थर्टी डिग्री। ये आपने समझ लीजिए रेंज का फॉर्मूला लगा दिया यहाँ पे। अब आप खुद ही देखिए, इस वाले टेन से ये वाला टेन कैंसिल, तो ये चीज़ तो आ गई फोर्टी बाई थ्री, और यहाँ पे साइन वन फिफ्टी डिग्री और sine thirty degree, sine one fifty degree होता है one by two plus again one by two, कितना आ गया forty by three into one, answer is forty by three metre. ये हमारा आंसर आ गया, कोई दिक्कत नहीं। बाकी चीज़ें तो मामूली हैं, टाइम पीरियड भी निकाल सकते हो आप, अगर आप चाहो तो इसका टाइम पीरियड भी निकाल सकते हो। टाइम पीरियड क्या होता है, टू इंटू प्लेन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में वेलोसिटी, ठीक है ना, और प्लेन में घुसने वाला एक्सेलरेशन, वो सारी चीज़ें आपको पता है। टाइम निकाल सकते हो आप, आप इसमें हाइट भी निकाल सकते हो। अब सिंपल वाला मेथड रेंज, रेंज का दूसरा मेथड जो हमने आपको पहले ही बताया, तो range is equal to U T plus half A T square से भी हम निकाल सकते हैं, ठीक है ना। अब u के दो कंपोनेंट करने होते हैं, ठीक है ना, किस किस तरफ, इस तरफ और इस तरफ। तो भाई अगर यहाँ पे मैं वही वाला मेथड अपना यूज करूँ, ठीक है ना, बेसिक वाला जो बिल्कुल स्टार्टिंग में बताया था, तो ये तो u की डायरेक्शन तो ये हो ही गई, तो ये तो टेन हो गया और ये वाला कंपोनेंट जीरो आ जाएगा, ठीक है ना। तो रेंज के लिए क्या चाहिए हमें, तो ये वाला कंपोनेंट चाहिए होता है ना रेंज के लिए, u cos theta. तो जीरो इंटू टी प्लस, क्योंकि डाउनवर्ड डायरेक्शन में तो ये प्लस आ जाएगा, हाफ इंटू इस डायरेक्शन में g का कंपोनेंट। अब आप खुद देखिए, g तो इस तरफ है, g का ये वाला कंपोनेंट cos thirty होगा और ये वाला कंपोनेंट sin thirty होगा, तो ये तो फाइव हो जाएगा और ये फाइव रूट थ्री हो जाएगा। तो half into five into t का स्क्वायर, टी का स्क्वायर, क्या टी बता सकते हैं आप मुझे? ये तो फाइव रूट थ्री है, तो टी की वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी, हमें टी निकालना पड़ेगा। टी हो जाएगा two u by g, two u कितना हो जाएगा, टू इंटू टेन और डिवाइडेड बाई जी, इसमें घुसने वाला एक्सेलेरेशन कितना हो गया, फाइव रूट थ्री, फाइव से कट के टू रह गया, तो this is four by root three, this is four by root three. तो जीरो इंटू टी तो जीरो, और ये हो गया one by two into five into four कितना हो गया, सिक्सटीन बाई थ्री, ठीक है ना। टू से सिक्सटीन कट के एट आ गया, अगेन ये चीज कितनी आ गई, फोर्टी बाई थ्री रेंज। आप देखो इस तरीके से भी आंसर वही है और इस तरीके से भी आंसर वही है, दोनों में से आप कोई भी तरीका यूज कर सकते हो, आपकी मर्जी है। साइन वन फिफ्टी डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, वन बाई टू, वहां पे भी वन बाई टू है। तो इस तरीके से आप इंक्लाइन प्लेन वाले क्वेश्चंस सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो ये इंक्लाइन प्लेन का फंडा था। अभी एक दो क्वेश्चंस मैं और कराऊंगा, ठीक है, एक दो क्वेश्चन मैं अभी और कराऊंगा इंक्लाइन प्लेन वाले, ठीक है। चलिए ओके, डाउन the plane में एक काम और करते हैं हम, एक एग्जाम्पल और लेते हैं यही वाले केस में कि भाई हमारे पास मान लीजिए एक इस तरीके का इंक्लाइन प्लेन है, थर्टी डिग्री वाला। यहां से किसी बॉल को हमने थ्रो किया है टेन मीटर पर सेकेंड से, ठीक है ना। तो बताइए find maximum range, maximum range कितनी होगी अगर पार्टिकल को यहां से थ्रो करना है। तो भाई सबसे पहले तो आप ये देखो, this is down the plane, this is down the plane, नीचे की तरफ थ्रो करना है। तो डाउन the plane में थीटा की वैल्यू कितनी ली जाती है, pi by four minus theta by two. तो this is forty five degree minus thirty by two, यानी कि थर्टी डिग्री। किसकी वैल्यू है ये थर्टी डिग्री? थीटा की वैल्यू। थीटा की वैल्यू इतनी लेनी है आपको। अब थीटा की वैल्यू कौन सी वैल्यू होती है? थीटा होता है हॉरिजॉन्टल से। तो अगर मैं इसको हॉरिजॉन्टल से लूंगा, इसको हॉरिजॉन्टल से लूंगा, तो भाई यहाँ पे ये वाली हॉरिजॉन्टल लाइन तो ड्रॉ करनी पड़ेगी ना, ये वाली, ये ये होगा, इससे थर्टी डिग्री पे लेना पड़ेगा मुझे पार्टिकल को यूं, ये वाला एंगल होगा थर्टी डिग्री। जब यहाँ से आप टेन की स्पीड से थ्रो करोगे तो टेन की स्पीड पे जो रेंज मिलेगी वो मैक्सिमम वाली रेंज मिलेगी आपको, वो रेंज आपकी मैक्सिमम रेंज हो, यानी कि टेन की स्पीड से अगर आप किसी और एंगल पे थ्रो करोगे तो रेंज इससे कम ही आएगी, ज़्यादा नहीं आएगी। ठीक, अब इस रेंज की वैल्यू पता कर लेते हैं। तो रेंज की वैल्यू भाई कितनी होगी, वही you square by कितना, g cos square alpha. U की वैल्यू तो टेन है, तो टेन का square by g cos alpha, cos alpha का स्क्वायर। और कॉस थर्टी कितना होता है, what is cos thirty? Cos thirty degree is equal to root three by two. This is cos alpha, g cos alpha का स्क्वायर। तो this is ten into कितना, टेन तो आ गया, कॉस कितना हो गया, cos thirty root three by two, तो this is three by four, this is three by four. Ten से ये टेन कट गया, फोर ऊपर आ गया ये, ठीक है ना। तो वही अगेन फोर्टी बाई थ्री तो ये आ गया, ठीक है। अब थर्टी ये है और थर्टी ये है, यहां से थर्टी है, ये थर्टी है, तो ये पूरा का पूरा अपना ऑलमोस्ट पिछले वाला क्वेश्चन हो गया, बस थोड़ा सा डेटा में चेंज है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, साइन टू थीटा, ठीक है ना। अब थीटा की वैल्यू अगर थर्टी होगी तो साइन टू थीटा यानी कि sixty degree plus alpha plus thirty degree plus sine alpha, ये हो गया। तो forty by three into sine ninety, Sine ninety plus sine thirty degree. तो भाई ये कितना हो गया, वन और वन बाई टू, यानी कि forty by three into three by two, three से three cancel, answer is twenty metre. This is the maximum range, ये मैक्सिमम रेंज होगी। अब आप खुद ही देखिए, मैंने यही एग्जाम्पल इसलिए लिया है क्योंकि आपने ये वाला एंगल थर्टी लिया है, ये थर्टी लिया है। अगर आपने इसको नाइन्टी पे थ्रो किया था तो याद करो रेंज फोर्टी बाई थ्री आई थी, और फोर्टी बाई थ्री तो कितनी होती है, फोर्टी बाई थ्री तो approximately thirteen point three three होती है ना, ट्वेंटी से कम होगी, जो कि पिछला वाला क्वेश्चन आपको बताता है। ठीक, तो यहाँ पे आपने वो वाली डेटा नहीं लिए जिससे रेंज मैक्सिमम आए, इसलिए रेंज यहाँ पे मैक्सिमम नहीं आई। जबकि यहाँ पे भी आपने टेन से ही थ्रो किया था और ये वाला एंगल भी कितना था, थर्टी। यहाँ पे भी आपने टेन से ही थ्रो किया है और ये वाला एंगल कितना है, थर्टी। पर इस केस में रेंज ये आई है, उस केस में रेंज वो थी, वो कम थी, ये ज़्यादा है। इसलिए रेंज को अगर आप मैक्सिमम चाहते हो तो आपको थीटा को कितना लेना पड़ेगा, ये, और सॉरी ये अल्फा है, अल्फा। तो यहाँ पे ये थीटा ले लिया आपने, ये अल्फा है, ठीक है। फॉर्मूले में हमने अल्फा लिया है ना, हाँ, अल्फा बाई टू। तो भाई ये जो हमने यहाँ पे लिया है ये अल्फा है, ठीक। तो यहाँ पे अपना ये थर्टी डिग्री निकल गया। ये एंगल लोगे वो भी कहाँ से, ध्यान रखना पड़ेगा कि आपको हॉरिजॉन्टल से, ये हॉरिजॉन्टल का लेवल है ना ये वाला, ये इस लेवल से लेना है, इस लेवल से। Is it fine? क्या ये बात समझ में आ रही है? क्लियर है ये यहाँ तक की बातें? ओके। हम्म तो अब इसी केस में जिसमें आपने रेंज मैक्सिमम ली है, इसमें आप टाइम भी निकाल सकते हैं, टाइम ऑफ फ्लाइट। चलिए टाइम का थोड़ा सा प्रैक्टिस, ये तो प्रैक्टिस है, प्रैक्टिस कर लेते हैं। टाइम के लिए क्या करना पड़ेगा भाई, ये तो सिक्सटी डिग्री हो गया टाइम का, ये इसके लिए मुझे ये वाला कंपोनेंट चाहिए होगा इसका, तो टेन का ये थर्टी, ये थर्टी, ये थर्टी, टेन कॉस थर्टी। तो भाई you sine beta की वैल्यू, अगर टाइम निकालना, ये बीटा हो गया ना हमारे लिए तो सिक्सटी, you sine beta की वैल्यू हो गई ten into root three by two, ठीक है ना, ठीक है। और जी का कंपोनेंट, जी के कंपोनेंट तो होंगे ही, ये वाला जो जी है, जी का ये वाला कंपोनेंट है जो इस डायरेक्शन में, वो आएगा फाइव रूट फाइव और ये वाला आएगा फाइव रूट थ्री, ठीक है। तो टाइम निकालते, टाइम होगा टू you, यानी कि प्लेन के perpendicular velocity which is ten root three by two into two, Two u by g, plane में घुसने वाला acceleration which is five root three. अब इस रूट थ्री से ये वाला रूट थ्री कैंसिल, इस टू से ये वाला टू कैंसिल, और फाइव से करके कितना आ गया टू सेकेंड। अगर कोई कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं हुई तो टाइम पीरियड टू सेकेंड रहेगा, ठीक है ना। और भी देख लेते हैं, और भी देख लेते हैं। वेलोसिटी का ये वाला कंपोनेंट कितना रहा आपका, टेन का कॉस सिक्सटी, तो ये तो फाइव रहा, तो रेंज कितनी आ जाएगी यू टी, यानी कि five into two plus half into five into two का स्क्वायर, ठीक है ना। तो this is ten plus इस वाले टू से ये वाला two cancel, ten is equal to twenty. आप देखिए ट्वेंटी मीटर आपकी रेंज इस वाले मेथड से भी आ रही है और इस वाले मेथड से भी ट्वेंटी ही आ रही है, यानी कि हमारा ये फॉर्मूला भी ठीक है, ये वाला तरीका भी हमारा सही है। आपके सामने टाइम पीरियड भी है, आपके सामने रेंज भी है, मैंने दोनों तरीकों से निकाल दी। तो I hope ऐसा कोई कॉन्सेप्ट बचता नहीं है जो इंक्लाइन प्लेन में आपको चाहिए होगा। अब इंक्लाइन प्लेन को आप चाहें तो मैथमेटिकली बहुत आगे तक पढ़ सकते हैं, पढ़ा सकते हैं, ठीक है ना, लेकिन jee में अगर एक्सपेक्ट किया जाए तो jee में इतना ही होता है, इससे ज़्यादा आपको बहुत ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हाँ, तो I hope बच्चों आज के लिए मुझे लग रहा है कि ये काफ़ी हो गया है, ठीक है ना, ये काफ़ी हो गया है। और और रेंज के ऊपर और भी क्वेश्चन आ सकता है, तो हम चाहें तो एक आध क्वेश्चन और ले सकते हैं, ठीक है ना। रेंज का नहीं है, एक एग्जांपल मुझे काफ़ी स्पेशल लगता है, ठीक है ना, वो मैं देख दिखा देता हूँ आपको। मान लीजिए ये कोई टावर है, इस टावर से किसी ने एक बॉल को थ्रो किया है इस डायरेक्शन में, कितने एंगल पे, थीटा पे। पूछा जा रहा है कितने टाइम बाद velocity of ball will become perpendicular to its initial velocity, initial velocity, कितने टाइम बाद velocity of ball will become perpendicular to its initial velocity. सबसे पहले तो हमें देखना है कि क्वेश्चन का मीनिंग क्या है, मीनिंग क्या है, ठीक है, ध्यान से सुनना है। तो भाई ये वाली वैल्यू मान लीजिए u है, ये थीटा है, तो बॉल जब जाएगी तो बॉल का पाथ कैसा होगा, बॉल का पाथ तो ऐसे होगा, u होगा कि नहीं, ऐसा पाथ होगा बॉल का, तो ये ये पाथ होगा बॉल का। तो अगर मैं यहाँ पे डायरेक्शन देखूं कि भाई इनिशियल डायरेक्शन कौन सी है और उसके परपेंडिकुलर कब मिल सकती है, तो भाई इनिशियल डायरेक्शन तो ये वाली हो गई ना, ये this will be the initial direction. ये अब बॉल कभी ना कभी तो किसी ना किसी डायरेक्शन में जाएगी ऐसे, तो भाई मान लीजिए यहाँ पे बॉल की डायरेक्शन ये वाली है ये, तो अगर मैं इस बॉल इस वाली डायरेक्शन को पीछे तक मिला दूं ऐसे, यूं इस वाली डायरेक्शन को यूं पीछे तक मिला दूं ऐसे, तो यहां इस पॉइंट पे जो वेलोसिटी है वो वेलोसिटी इसके परपेंडिकुलर हो गई है। तो वो यहां की वेलोसिटी जानना चाहता है कि इस पॉइंट पे कितनी वेलोसिटी और यहां तक पहुंचने में कितना टाइम लग गया है, ये भी वो जानना चाहता है, ठीक है। तो इस जगह तक पहुंचने का टाइम, यहाँ पे कितनी वेलोसिटी है अगर t is equal to zero पे इसको थ्रो किया है तो तो भाई देखने में क्वेश्चन टफ लग रहा है पर है नहीं, ठीक। हम क्या करते हैं, पूरे क्वेश्चन को पूरे क्वेश्चन को एक डायरेक्शन में सॉल्व कर लेते हैं। कौन सी डायरेक्शन में? इस डायरेक्शन में इसको सॉल्व कर लेते हैं। दिख रही है ये वाली डायरेक्शन जो है, ये वाली डायरेक्शन में पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं यूं, ठीक है ना। तो भाई क्या कर रहे हैं हम, ये तो एंगल थीटा है, अगर मैं ग्रेविटी के कंपोनेंट करूं तो ये तो ग्रेविटी है, ठीक है। ग्रेविटी के कंपोनेंट करूंगा मैं इस डायरेक्शन में, क्योंकि मैंने डिसाइड किया कि पूरा मैं इस डायरेक्शन में सॉल्व करूंगा, तो ग्रेविटी का एक ये वाला कंपोनेंट होगा और एक ये वाला कंपोनेंट होगा, ठीक है ना। बहुत ध्यान से देखना, ये तो ग्रेविटी है, ठीक है ना, ये वाला एंगल थीटा है, तो आप देखिए यहाँ पे एक्चुअल में ये वाला एंगल थीटा होगा, ये नाइन्टी माइनस थीटा, ये थीटा, तो ये वाली चीज हो जाएगी जी कॉस थीटा और ये वाला हो जाएगा जी साइन थीटा। अब आप खुद देखिए, एक बॉल को मैंने इस डायरेक्शन में थ्रो किया, कितनी स्पीड से, यू से। कुछ टाइम बाद ये इस अप इनिशियल डायरेक्शन के परपेंडिकुलर, यानी कि इसकी पूरी वेलोसिटी इस तरफ हो गई, तो इस बॉल की वेलोसिटी इस डायरेक्शन में तो जीरो हो गई होगी। भाई अगर इस डायरेक्शन में वेलोसिटी भी है तो इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में तो जीरो हो गई होगी। तो आप खुद देखिए, किसी बॉल को हमने इस तरफ थ्रो किया था, कितनी स्पीड से, U से, और वो किसी टाइम पे इस डायरेक्शन में जीरो वेलोसिटी पे आ गई है, यहां से लेके यहां तक जाने में, यही है। तो केवल इस डायरेक्शन में अगर हम सॉल्व करें तो final velocity is zero is equal to initial velocity is u minus इस तरफ लगने वाला एक्सेलरेशन, और इस तरफ लगने वाला एक्सेलरेशन कितना है, जी साइन थीटा इंटू यहां से लेके यहां तक जाने का टाइम, यानी कि यहां से लेके यहां तक आने का टाइम is T. जिसको समझ में आना उसको ये चीज समझ में आ गई। मैंने तिरछा लिखा है उसका भी एक कारण है, ठीक है ना। तो यहां से क्या निकलेगा आपका, u by g sine theta is equal to t, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है ना। U by g sine theta is equal to t, ये आपका आंसर आ गया। इतने टाइम में ये अचीव कर लिया जाएगा, ठीक। दूसरी चीज ये भी पूछ सकता है कि ये वाली वेलोसिटी कितनी हो चुकी है, तो भाई अब अब सिचुएशन को इस डायरेक्शन में सॉल्व कर लो। किस डायरेक्शन में, किस डायरेक्शन में सॉल्व कर लें, इस डायरेक्शन में। अब इस डायरेक्शन में सॉल्व कर लीजिए ऐसे। किसी बॉल की अगर हम देखें, अगर किसी बॉल की देखें तो वेलोसिटी इस डायरेक्शन में, ये वाली जो डायरेक्शन थी ना, ये वाली, ये इस डायरेक्शन में वेलोसिटी जीरो थी क्योंकि पूरी वेलोसिटी परपेंडिकुलर। अब इस डायरेक्शन में we velocity है, ठीक। अब इस डायरेक्शन में लगने वाला एक्सेलरेशन कितना है, इस डायरेक्शन में लगने वाला एक्सेलरेशन कितना है, ये वाला, ये ये लग रहा है जी कॉस थीटा। तो भाई मैं इस डायरेक्शन में अगर इक्वेशन लिखूं तो final velocity v is equal to zero plus a t, तो इससे क्या आ जाएगा यहाँ पे, v is equal to zero plus, इस डायरेक्शन का एक्सेलरेशन कितना है, g cos theta into t। कितने टाइम लग गया इसको यहां से यहां तक, वो रहा। t की वैल्यू क्या हो गई, u by g sine theta, इस g से g cancel, ठीक है। तो v की वैल्यू हो गई u by tan theta, cos theta को इसके नीचे ले आएंगे तो u by tan theta, ये आपके v की वैल्यू आ गई। उस जगह पे जहां पे ये दोनों परपेंडिकुलर हो जाएगी बॉल, बॉल की डायरेक्शन अपनी इनिशियल वेलोसिटी के परपेंडिकुलर हो जाएगी, तो ये u by tan theta आ जाएगा। तो v is equal to u by tan theta.
क्लियर? तो चलिए बच्चों आज का session हम यहीं तक रखते हैं, ठीक है ना। मैं आपको लास्ट में एक चीज़ और बताना चाहूँगा यहाँ पे कि भाई इमर्ज टू पॉइंट ज़ीरो start हो चुका है अट्ठाईस अगस्त से। अभी बस एक ही क्लास निकली है इसकी, तो जिन बच्चों को एडमिशन लेना है, जो इलेवेंथ क्लास के हैं और अभी सोच रहे हैं, वो जल्दी से जल्दी एडमिशन ले लें, ठीक है ना। जल्दी से जल्दी एडमिशन ले लें, सब्सक्रिप्शन ले लें। क्यों, उसका कारण क्या है? क्योंकि भाई Unacademy पे प्राइस हाइक होने वाला है, ये दिख रहा है प्राइस, प्राइस इंक्रीज होने वाले हैं, ठीक है। इसलिए within one two three days price hike हो जाएंगे, ठीक है ना, ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट। तो सब्सक्रिप्शन महंगे हो जाएंगे। आप फिर कहोगे कि सर कम से कम पहले इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए थी, तो मैं इसीलिए आपको बता रहा हूँ। और सब्सक्रिप्शन लेते time N K C sir live करके अगर आप कोड डालोगे, ये वाला कोड डालोगे N K C sir live, तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट इंस्टेंटली मिल जाएगा एकदम, ठीक है ना। तो चलिए बच्चों यहीं तक मैं मैं आपसे विदा लेता हूँ, कल फिर मिलूंगा मैं आपको, ठीक। चले, ओके, thank you.